जनल सेक्टी भी हैं, लीडर भी हैं, और मैडम अंबिका सोनी जी जो कांग्रेस की जनल सेक्टी जमू किश्मीर अचार्ज हैं, उनका प्रोग्राम 16 तारीख को जमू में होना तैप आया था, कि वहाँ पर एक प्रोग्राम करेंगे और तमाम वर्कर साच्जियों से मुलाकात करेंगे, और उसी ऐा करएंगे में कर्वेंशन, कि अंदर हम लोगों को चलना है उस चिल्सला की ये मीटिंग थी लेकर ये जलसे में तफ्जील होगी और खूपसूर्टी की बात ये है कि जिसको सब कहते हैं कि कांग्रेस कमजूर है गुलावगड में इस कांग्रेस के वरकर सुपाही जब इतने मजबूत हूं जो आठ पें उनके दिल कमजूर है अपने वह ड़ते हैं आपसे खक्सराते हैं इसलिए यहां पर बातें चली गई कि कोई कहा गया कि दफ्टर यहां से वहां चलेगे वहां से यहां चलेगे असल में जितने भी फिरकाप्रस्त लोग हैं या पार्टियां आपने एक चीज़ देखा होगा पिछले आठ दास बर्सों के अंदर जब वो ड्वेल्मेंट के मुद्दे से हटना चाहें तो वो फिरका प्रस्ति की बात करेंगे वो अलाके में आप तो तक्सीम करेंगे आप देखियें बाज़िया जन्ता पार्टि कभी राम मंदर की बात करती है कभी टिपल तलाग की बात करती है कभी इसी तरह के और के शकुफे छोड़े जाते किसलिए छोड़े जाते हैं ताके लोग ये ना पूछें के 15 लाख अकाउंट में कैसे जिया ताके लोग ये ना पूछें कि यहां पर जो बाकी नौजवानों के लिए काम होने थे वो रही हुए ताके ये लोग ना पूछें कि कसान का डबल फाइदा हुआ कि नहीं हुआ इसलिए इस सब को रोकने के लिए वो दो बाते कह जाते हैं वही सियासत हमारे माहुर की भी है कि यहां पर हर ची कि अधारा साल के अब हुए जा मैंने एलेक्शन लड़ना शुरू किया था आज वो ठारा साल के वोटर है यानि कितने नौजों सा थी यह मुद्दे उस वक्त भी खे जब उस वक्त भी कुछ लोगो ने बात की हुए यह मुद्दे नौजों साथ यह मुद्दे सरफ बोलने के लिए होते हैं इस पर अमल करने के लिए नहीं होते हैं और ना वो इसलिए देते हैं कि अमल करें वो इसलिए यह बातें करते हैं कि कल आप उनसे कोई सवाल ना पूछ मैं लेकर में बाहसियते कांग्रस वरकर आपको बात आना चाहता हूं आप सवालों की लंबी फ्रिस्ट अपने पास बताई है आई बहुत अच्छी हैं मुझे बड़ा मज़ा आया बात सुनने का मैं लंबी तक्रीफ जलसे वाले नहीं करूँगा क्योंकर पुल्टिकल वरकर हैं मैं वरकरों की बात करूँगा कि हमें किस तरा से आगे अलाकर में जाना चाहता है अगर गुलाव गड़ के अंदर कोई के सामने किसे किया होगा या तो एक ही हम लोगों ने किया आजी बुदंखान सामने किया आपके सामने का कही जा मैं जाता था मुझे एक शीर सबसे अच्छी लगती था मैं कहता था जब वहां पर जाते थे कहते थे यहां पर बिजली के दस पोल लगे हैं यहाजी सामने लगा है बाकी वाले आफने लगाने यहां पर प्रेमरी स्कूल है जिसको हाई आपने करना यहां पर यह पाई पे एक महले को लगी है यह बाकी महले को आपको लगने है और यहां पर चीमनिस्टर कभी किसी ने लाया और जिसने कोई कंट्रिबूशन दी वह हाजी बुलंद खान साथ यहां को बलमत कोड के मुकाम पर बठाया तो यह नेशन हाई वे उस वकत की देम अगर नहीं है कोई भी यहां का स्यासेदान चैलेंज करके बताया कि यह वसकत की द ग्लाम नभी अजाद साथ को हमने लाज में बठाया ग्लाम नभी अजाद साथ को हमने बंदा में बठाया और उससे चीजें हासल होने लगी इन्होंने लाए लिए जब यह जब सरकार में थे या सरकार के साथ कोई था उसके तो कहते हैं हम तो मिनिस्टरों को ला रहे हम त लेकर पीछे कहां पर रहें अमेले का काम है बिजली पानी और सड़क तीन चीजें काम है कि नहीं है जो जीता हारा आपने बद्रा ले लिया जिसे ले रहा है लेकर आपने मुकमल कर लिया बाकी चीजें आपने हसाब जो मुकमल कर ली अमेले के हसाब में अगर सड़कें तीन सार में जितनी ममताज सामने बनाई तो बाकी भी तो कुछ बताएं कि हमने ये किया वह हम ने ये आपकी सड़क बनाई जाब यहां पर कोई वजीर आते थे यहां बड़ी बड़ी बाते होती थी तो उस वकर तो बाते होती थी कि हम तो यह यहां से तरल खोद रहें क्या ना मैं बुलाब बड़ से आगे नगीरवार्ट के लिए तो टरल कहां पर पहुंचा ह है हमें भी तो पता लगना चाहिए यहां पर कहा हमा आपका तो भारतिया जनता पार्टी का तो समझोता था पीडीप और बीजेपी वालों का लाकिया गुलाब बड़ के लिए उस समझोते के अंदर आप लोगों में नेशनल कांफरस ने यहां पर कौन सा आदमी है जिसको दो अपने अजमाना है मैं आपको एक साह बाता हूं हाजी बुलन्खान साभ रहे या उनके हम बेटे है हम अजमाय हुए नहीं हापने हैं हमक्राइब करनी हारे जीते तड़ेश चाहे सामने रहे चाहे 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 में हार। प्रस्त्रपकोन सब्सक्राइब में थेलेट सरकारे तो रही जिसने नुरा सिन साथ ने कहा जनता पार्टी की सरकार ही, यहाँ के जनता पार्टी का भी कोई election लड़ा होगा। सिर्गाव इसे पूंजे कुछ यह से लड़ा होगा नेश्टर lockssta कि सми पूरण ओर हर पार्टी की छिता रही और हर एक नमाइजे ने पांच पांच खशे शे बार इलेक्स दढ़े हों निया कोई है है हमारे में से अब ही परणFe यहीं कहते हैं अब बड़ी बातें करने कि कभी दूसरा जल्सा होगा जिसने उस दिन करेंगे कहते हैं मंताज साब चीन साथ मंताज साथी आए ये तो दिली से स्की में आए भाई गोजरीवा के आए चुंड के लखनी तो आए फूंड सो आए तो सेही ना तुमारी चुंड की इसनी पैड़ी के तुमारा कोई नी देखा तेरो तुझ के लो इसना हुआ है कि लेशा अपर किये नहीं चाहिए तो मारा इंटर करें करी कहीं कहीं से जहां से भी आया मैं गार्से नहीं देता हूं नहीं है सब्सक्राइब करने से हुम्तार सब्सक्राइब कर देतي देता है दोटा तुटाइबannya तो आथ मेरे इंज़र मौदी साम नहीं देनें तो जितने मर्जी तूं काम करते रहनें नहीं देनें सिरी सिरी बात नहीं देनें कल बजट वोगे उसके पांचमान बजट हो गया, हो गया के नहीं हो गया, पांचवां बजट क्या दिया उन्हों ने गरीब अर्मी के लिए क्या दिया मैं देख रहा था एक दिन कोई कताबें पड़ रहा था हिंदोस्तान के अंदर कि पत्यूँ पुचाश 15-पी सदी पैसा जो है दौलत जो है वो एक प्रसंट अमीर लोग है पास प्चाश बाकी अट-ताली मीस दौलत जो है वो कितने लोगों के पास है नडिनुए प्रसेंट लोगों के पास तो टैक्स जब लगना गरीब पर लगना जुलम जब होना गरीब पर होना असीना गरीब ने पहाना टैक्स गरीब पर लगना और आमदर फाइदा किसको अमिहरात्मी को इसी तरह की सूरत हाल इदर भी है तडपने का ये शोग ये को इष्ट करना जो ये बाते हो रही हैं ये बातें सिर्फ इसलिए हो रही है कि जिनके जोले खाली हो गया जो को बीट के मिडल में थे जिनके जोले खाली हो अब में अदो सुझे हैं ये मूर के कैसे बने उनको किसी महोर के का चोख नहीं है अगर सही बात करें हम Totally hombres सदू उस्पीवटनी करें और नहीं कनसी है लाइब को एक करना आपस के जर्वा बने तो पुझा इसना भरी आ आप मेलज ऑप्तों जूतिधान लोग है जो क्या उथी पर टोगे में और भूं fringe झाते हैं अय लोगं आप कर दोगे आप कहां से डिस्टक लाओगे यह तो जंग उसी वकट शुरू कर रहे हम ने तो दिख अभी कहा कि हम दर्माडी जिला ले जाना चाहते हैं खाहिश तो जानवामत के दिल में भी है खाहिश तो अस्रम के दिल में भी है खाहिश तो गनी चीब संजीत के दिल मे है केवल सिंग को भी दिल होगा कि शायर मज़े चिंकाई जिला बने किसको खुआ इस नहीं हो लेकर उस बनने तक पहुंचने की जुरूरत है आज तक मैं कहूंगा असेंबली के अंदर या असेंबली के बाहर कोई रिकार्ड नहीं है आज तक किसी लीडर ने ये कहा होगा कि घूल गलाग बढ़ को आप एक जिला दे दो आप रिकार्ड बताओ एक रेजुलेशन इनको को बता दो आपने किसी को पेश किया एक सपास न बताएं अगर ये बताएं कि हमने ये किया उस दिला के लिए जिस दिला पर आज जंग शुरूओ कि यह वो पहुँच आया वो सलाल डेम से अधर तब रहा है आप हमने कभजा किसने करना है बात तो ऐसे चलिए सिर्फ कभजे की बात है किसने आसल करना है जो बच्चा निए अभी है जहीं वो मोर्कुले गूल कुले अर्नाज खुले धुर्माडी खुले वो तो अभी बात की बाते हैं अगर असेम्बली के अंदर हमने बात की तो मैंने कहा के गूल गुलाब काड़ हिल डॉयल्मेंट कांसल होना चाहिए मैंने रिखल आना रिकार्ड में और किसीNow ने लाईए कि यह लोग ज्माती है किसी किसी डिस्टर्ड डॉल्मीट बॉर्ड रिकार्ड मैंनीस्टर साथ यहाँ पर आई क्या नंहां ठीक है किसी तूर्माड होना चाहिए जब आपने बात ही ने की तो लड़ाई की इस चीज़ की जब आप तहसीलों की बात यहां पर चली कहा सम डिविजन यहां से खुल जाएगा कहा जाएगा दर्माड़ी चला जाएगा SDM दफ्तर यही बात की दो अलेक्शन इसी पर लड़े कि SDM दफ्तर यहां से वहां चला जाएगा तो दर्माड़ी वालों ने आपको आज हमने उसके बदले कितने SDM दफ्तर बनाए दर्माड़ी एक महोर आ लड़ी था दो गूल तीन जो दो दूसरे चसाना सूरी का जो SDM दफ्तर तीस चो था और यह कहना मैं पास्रमा नहीं दिया कभी इस पास्रमा नहीं तसील का दिया तसील सीसाना मैंने वहां पर कहा था आज मांगो तसील सीसाना होने चाहिए मेरेस बसे पहला जो खुले थे जिनका आडर हुआ था जमसलान का अगर बलाग का आडर हुआ था तूडी का अगर SDM दफ्तर का आडर हुआ था इसी तरह और बहुत से दफ्तर हैं जिनका आडर हुआ था वो बलागगार तसील की बात है हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं कि वह खुल को पिवारे करा हुं। हमारी the regret का ये है कि वह हो दफृ सब से पहले खुलने चाहिए üst और स्ँने को और बुलाग क्या तो यहां पर सूने चाहिए हमने उसदवरकर मेलगया के हमारी पटूर हथा जो है वह वह पंजायत के मताऀस होने कि आपना काम करना है कि इसलिए मेरा कहने का मकसद यह आपको असल मकसद से हटाते हैं ताकि आप वो सही सोचो ही नहों अगर आप वरकर हो कांग्रेस पार्टी के कि आपको इसकी तरब जहनर में कोई आपसे नंसाफी कोई से नंसाफी नहीं कर सकतेाasyu क्यों नंसाफी करेंगी हुए हैं हंनों स्यास के क्लिए थे तूकर से श्यास सփ आया है कोई तूसरा के चाने मेरे Asa कJ में थाजिया नहीं पूरा निफ जाए तो फिर आदमे के हिस सिरे पोइंट है इसलिए मैं आपको कहता हूं आप इन लोगों के इन सवालों जुआबों में मत पढ़ो अगर इन सवालों को जाए से टीवी डबेट शुरू हो जाती है ना उल जाने के लिए ताके लोग असल मकसद सोचे इना इतन किसी बात है इससे ज्यादा कुछ निए लेकर जापी काओं के अंदर बैठो असल मुते की तरह बात करो कि हमारे बच्चे अनिम्प्राइट है इनको रोजगार कैसे दिया जाएगा सबसे बड़ा चैलेंज आज मैं कल देख रहा था एक रिपोर्ट कि जमों कश्मीर में बचिया हुआ रही है उनको रोजगार मिला है बाकिसाब बेरोजगार है हमने उसके लिए जतन करने है हमने उसके लिए तरीके बनाने है आज अमली तोर यह होता है कि अगर आज कांग्रेस की सरकार राजस्तान में आई है आज कांग्रेस की सरकार मतिया प्रदेश में आई आज कांग्रेस की सरकार अगर 36 गड़ में आई तो कैसे 24 गंटे के अंदर अंजर कसानों का माफ जो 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 लोन है वो माफ हो गया वह कि नहीं हुआ वना तो नरीदर बोजी साहब ने सब के अकॉंट वो उस क्या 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 अकॉंट के नाम बड़े मज़ेदार देते हैं जंदन योजना जंदन योजना कहीं ना धन तो ना जन तो ना इसलिए आज कांग्रेस की सरकार जब तीन स्टेटों में आई वहाँ पर शुरू किया राजस्तान से शुरू किया कि 3500 रुप्या अन इंप्राइड को स्ट्राइफं 3500 रुचार जार हर बेटी और बेटे को मिलेगा जब तक उसको रोजगार नहीं मिलेगा कांग्रेस वाटे ने शुरू किया रिकारड है ऐतसा कॉर्ण में घ्राइक रूंजो हो गया हम तो उसके लिए काम कर रहे हैं हम उन बच्चों के लिए काम कर रहे हैं जिस बच्चे को खाने को रोटी नहीं होगी उसको जिला को ख़त recom कि क्या करेंगा जिला को एसदिए अ क्या करना है उसको किसी दूसी तीसी चीज जो बड़ी बड़ी बताएंगे उसको क्या करना है उसको तो प्रेश में रोटी जाथी वाई